हरियाणा के चरखी दादरी जिले के बलाली गांव को फोगाट बहनों की वजह से खास मुकाम मिला हुआ है। फोगाट बहनों ने पिछले एक दशक में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो सफलता हासिल की है, उसकी वजह से उन्हें गोल्डन सिस्टर्स कहा जाने लगा। उन्हीं में से एक vinesh phogat ने पिछले दिनों पेरिस ओलंपिक में 50 किलो वर्ग के फाइनल में पहुंचकर इतिहास रच दिया था। हालांकि फाइनल मुकाबले से ठीक पहले वो ओवरवेट पाई गई, उन्हें रजत पदक से हाथ धोना पड़ा। विनेश की निराशा के उस पल में पूरा देश उनके साथ खड़ा हुआ था। हरियाणा के कई पहलवानों ने उनके समर्थन में अभियान चलाया, लेकिन ऐसे वक्त में भी विनेश की मशहूर बड़ी बहनें उनके साथ नहीं खड़ी थी, बल्कि वो सोशल मीडिया पोस्ट के जरिए अपनी चचेरी बहन पर निशाना साध रही थी। इन घटनाओं ने फोगाट बहनों के बीच पेशेवर प्रतिद्वंदिता की चर्चाओं को फिर से हवा दे दी। ये भी माना जाता है कि परिवार में दरार पड़ने की वजह विनेश को मिली बड़ी सफलताएं या हरियाणा में होने वाले विधानसभा चुनाव भी हो सकते हैं। महावीर फोगाट की दूसरे नंबर की बड़ी बेटी बबीता ने 2019 में बीजेपी के टिकट पर चुनाव लड़ा था, जबकि भारतीय कुश्ती महासंघ के अध्यक्ष ब्रजभूषण के खिलाफ मोर्चा खोलने के बाद माना यह जा रहा है कि विनेश के सिर पर कांग्रेस का हाथ है। सोशल मीडिया को हथियार बनाया गया। कई मीडिया रिपोर्ट के अनुसार द्रोणाचार्य पुरस्कार विजेता महावीर की चार बेटियों में सबसे बड़ी geeta phogat की हालिया सोशल मीडिया पोस्ट ने इस प्रतिद्वंदिता को फिर से तूल दे दिया है। 2010 कॉमनवेल्थ गेम्स की गोल्ड मेडलिस्ट गीता ने एक्स पर लिखा, छल का फल छल, आज नहीं तो कल। हालांकि इस क्रिप्टिक पोस्ट ने लोगों को आश्चर्यचकित कर दिया, लेकिन कुछ लोगों ने इसे विनेश पर हमला माना। लेकिन गीता यहीं नहीं रुकी। गीता ने जल्द ही अपने पति पवन सरोहा की पोस्ट को दोबारा पोस्ट कर दिया। इस बार उन्होंने अपनी मां पति के समर्थन के योगदान को स्वीकार करते हुए एक पोस्ट में अपने चाचा महावीर का उल्लेख नहीं करने के लिए अपनी चचेरी बहन पर सीधा कटाक्ष किया। उन्होंने लिखा, पवन सरोहा की पोस्ट पढ़ें, विनेश तुमने बहुत अच्छा लिखा, लेकिन शायद आज अपने चाचा महावीर को भूल गई, तुम्हें शुद्ध बुद्धि मिले। दिल्ली के आईजीआई हवाई अड्डे पर विनेश की भव्य स्वागत हुआ। कई टीवी चैनलों पर लाइव स्ट्रीम और खाप पंचायतों द्वारा उनके स्वागत कार्यक्रम के समय गीता की छोटी बहन और पहलवान से नेता बनी बबीता ने एक सोशल मीडिया पोस्ट में टिप्पणी की, सफलता का लक्ष्य दूसरों को अपमानित करना वास्तव में विफलता है। परिवार में गहते मतभेद। जब गीता और बबीता ने विनेश के स्वागत कार्यक्रम से दूर रहने का फैसला किया तो यह स्पष्ट हो गया कि गीता ने अपनी पोस्ट में क्या कहना चाह रही थी। गीता और बबीता की जिंदगी की वास्तविक कहानी पर आमिर खान ने दंगल फिल्म बनाई थी, जो काफी हिट रही थी। हालांकि उनकी तीसरी बहन संगीता के पति बजरंग पूनिया इस कार्यक्रम में सबसे आगे थे। बजरंग पूनिया ने टोक्यो ओलंपिक में ब्रॉन्ज मेडल जीता था। विनेश को डिस्क्वालीफाई किए जाने के बाद से बजरंग उनके साथ खड़े हैं।
विनेश ने जब भारत वापसी के लिए आईजीआई एयरपोर्ट से बलाली तक एक रोड शो किया तो गाड़ी में बजरंग उनके साथ थे। विनेश को डिस्क्वालीफाई घोषित किए जाने के बाद बजरंग की पत्नी संगीता ने भी एक भावुक मैसेज पोस्ट किया था। हालांकि द्रोणाचार्य पुरस्कार विजेता महावीर फोगाट ने विनेश के कार्यक्रम में शिरकत की और अपनी भतीजी को गले लगाया। विनेश ने भी अपने चाचा के पैर छूकर उन्हें पूरा सम्मान दिया। फोगाट बहनों के बीच प्रतिद्वंदिता की शुरुआत तो तभी हो गई थी जब विनेश ने 2023 में तत्कालीन भारतीय कुश्ती महासंघ के अध्यक्ष और भारतीय जनता पार्टी के पूर्व सांसद बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ मोर्चा खोला हुआ था। विनेश ने बृजभूषण शरण सिंह पर यौन उत्पीड़न का आरोप लगाया था। महिला पहलवानों के जंतर मंतर पर धरना प्रदर्शन, विपक्ष के समर्थन और महिला पहलवानों पर पुलिस की कार्रवाई की वजह से सत्तारूढ़ भाजपा को शर्मिंदगी उठानी पड़ी थी। उस समय भी बजरंग पूनिया और संगीता विरोध करने वाले पहलवानों के साथ मजबूती से खड़े हुए थे, जबकि बबीता ने यह कहते हुए दूरी बनाए रखने का फैसला किया कि आंदोलन राजनीति से प्रेरित था। 2019 में बीजेपी के टिकट पर दादरी से विधानसभा चुनाव लड़ने वाली बबीता ने कहा था कि ये विरोध हरियाणा कांग्रेस के नेताओं के इशारे पर हो रहा है। उस समय महावीर फोगाट ने भी पहलवानों के समर्थन में कुछ नहीं कहा था। तब गीता और उनके पति ने आंदोलन का समर्थन किया था। विनेश पूनिया और साक्षी मलिक समेत प्रदर्शनकारी पहलवानों पर लोकसभा चुनाव से पहले कांग्रेस के इशारे पर राजनीतिक लाभ के लिए आंदोलन करने का आरोप लगाया गया था। लेकिन उसके बाद एक ही कोच और एक ही गांव से एक साथ अपनी कुश्ती यात्रा शुरू करने के बाद फोगाट बहनों ने खुद को राजनीतिक रूप से बटा हुआ पाया। विनेश की कांग्रेस के साथ बढ़ती नजदीकी जग जाहिर है। उनकी वापसी पर आईजीआई हवाई अड्डे पर रोहतक के सांसद दीपेंद्र हुड्डा की मौजूदगी भी इस बात की गवाह है। महावीर फोगाट और उनकी बेटियां पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र हुड्डा से काफी खफा हैं। महावीर का मानना यह है कि हुड्डा ने 2010 कॉमनवेल्थ गेम्स में मेडल जीतने के बाद गीता को उसका वाजिब हक नहीं दिया। महावीर ने विनेश को राज्यसभा सीट देने के भूपेंद्र हुड्डा के सुझाव पर तीखी प्रतिक्रिया व्यक्त करते हुए इसे राजनीतिक स्टंट बताया। हरियाणा के राजनीतिक माहौल में अब दादरी विधानसभा सीट पर बबीता और विनेश के बीच संभावित चुनावी मुकाबले की अटकलें तेज हो चुकी हैं। बबीता पिछली बार चुनाव लड़ चुकी हैं, फिर से पार्टी के टिकट की दौड़ में हैं। विनेश ने अभी तक चुनाव लड़ने के बारे में कुछ नहीं कहा है। अगर हरियाणा में फोगाट बहनों को एक दूसरे के खिलाफ खड़ा किया जाता है तो इससे बहनों के बीच प्रतिद्वंदिता बढ़ने की संभावना है, चाहे परिणाम कुछ भी हो। साथ ही ये दुर्भाग्यपूर्ण है कि निजी महत्वाकांक्षाओं ने फोगाट बहनों के बीच दरार पैदा कर दी है, जो देश में महिला कुश्ती की मशाल वाहक हैं। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं और अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तुरंत सब्सक्राइब करें।